नमस्कार, Begusarai today देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी ठाकुर। आज मैं आप सबको एक ऐसे खबर से रूबरू कराऊंगी जिसे देखकर आपको इससे पहले अगर सिस्टम पे कोई विश्वास भी हो तो इस खबर को देखने के बाद आपका सिस्टम पर से जो विश्वास है वो शायद उठ जाएगा। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ बेगूसराय जिला के हरिपुर कादराबाद स्थित मध्य विद्यालय क्वारंटीन सेंटर की, जहां रहने सहने की समुचित व्यवस्था नहीं होने के कारण मजदूरों ने प्रदर्शन किया था।
भैया आप कहाँ से आए हैं?
दक्षिण कर्नाटका।
कितने दिन यहाँ आए हुए आपको हो गया?
10 दिन।
आप लोगों को क्या क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है?
हर चीज का दिक्कत का ही सामना करना पड़ रहा है। ना पानी के मुहैया है, ना भोजन की, ना सैनिटाइज की, ना ग्लव्स की, ना मास्क की, हर चीज का परेशानी पब्लिक को उठाना पड़ रहा है।
ये सभी प्रवासी मजदूरों को कई मुश्किलों का करना पड़ रहा है सामना। सरकार के द्वारा जो सुविधा मिल रही है वह इन तक सुचारू रूप से नहीं पहुंच पा रही है। मैं आप सभी
जिसके बाद अंचला पदाधिकारी आए और बिना कोई जांच करवाए इन लोगों को घर भेज दिया। इतना ही नहीं, अंचलाधिकारी ने इन सारे मजदूरों से कागज़ पे ये लिखवाया है कि 21 दिनों से मैं ये इस क्वारंटाइन सेंटर में रह रहा था और तो और मुझे इस क्वारंटाइन सेंटर में किसी भी प्रकार की कोई भी असुविधा नहीं हुई है। आपको बता दें कि ये मजदूर पिछले 16 मई को क्वारंटीन किए गए थे। अब आप ही देख लीजिए इस वीडियो में मजदूरों ने क्या कुछ कहा है।
भैया आप लोग कहाँ से आ रहे हैं?
हम तो आ रहे हैं वहीं कदरापुर क्वारंटाइन सेंटर से आए थे, प्रदेश से, तो MP से आए थे, धार जिला प्रीतमपुर से आए थे।
तो फिर यहाँ पर खाने पीने की सुविधा आप लोग को उपलब्ध करवाई जा रही थी?
वो दो दिन करवाया था, तकरा बाद रोज ही हल्ले गुल्ला होता था, तो नहीं मिलता था।
तो अभी आप लोग को क्यों छुट्टी, जांच और कोई हुई आपकी कि नहीं?
कोई जांच उच नहीं हुआ है, कोई जांच फाँच और नहीं हुआ है। डायरेक्ट एक फॉर्म दिया है और बोला इसको भरकर नाम और मोबाइल नंबर दो और लिख दो इस पे जो हम 21 दिन क्वारंटाइन सेंटर से काट कर आ रहे हैं।
अच्छा,
इतना बात कहकर और लिखवा लिया फॉर्म पर।
आप लोग क्वारंटाइन सेंटर में कितने दिन रहे हैं और उन्होंने क्या लिखवाया 21 दिन?
10 दिन, 21 दिन हम क्वारंटाइन सेंटर में रहे हैं, ये लिख दो, हम 21 दिन क्वारंटाइन सेंटर में रहकर जा रहे हैं, इतना लिखवा लिया फॉर्म।
अच्छा, तो बीते 10 दिनों में आप लोग को कोई सुविधा सुचारू रूप से उपलब्ध नहीं करवाई गई?
सुविधा ही नहीं। हम यहाँ से गए थे 15 तारीख को, तो 16 तारीख को अथी टेम्परेचर चेक हुआ था।
अच्छा अच्छा,
16 तारीख को टेम्परेचर चेक हुआ, तकरा बाद आज तक कुछ नहीं हुआ, केवल खाने और पीने।
तो आप लोग अभी कहाँ जाइएगा?
अभी जाएंगे चमथा पंचायत 3 वार्ड नंबर 6,
आपका नाम?
नाम चंदन कुमार।
आपका भैया?
हरे कृष्ण राय।
आपका? ये सभी प्रवासी मजदूर उत्क्रमित मध्य विद्यालय हरिपुर कदरा में बाद में मौजूद थे। ना इनको खाने की व्यवस्था, ना रहने की व्यवस्था, ना किसी प्रकार की कोई सुविधा उपलब्ध करवाई गई। ये सभी लोग जब प्रदर्शन कर रहे थे तो प्रदर्शन से तंग आकर ये सभी लोगों को क्वारंटाइन सेंटर से निष्कासित कर दिया गया और बिना कोई जांच के ही अपने अपने घर इनको भेज दिया गया। मैं आप सभी लोगों से अपील करूंगा कि अपने आसपास सभी क्वारंटाइन सेंटर की करें देख रेख, क्योंकि उसमें आपका अपना भी कोई हो सकता है। सबका साथ सबका विकास है मेरे दोस्तों, अगर इंसान है तो इंसानियत को जिंदा रखिए। सबका साथ सबका विकास।